36 कड की गरिया बंद जले में दो महिलाओं के लोहे की तार पर कपड़ा सुखाने से करेंट लगने का मामला सामने आया है दरसल ये मामला वाड करमांक दो आजाद चौक का है जहां दो महिलाओं देव की बाई दोंग्रे और सुवन बाई दोंग्रे विद्योत तार पर कपड़े सुखा रही थी इसी दोरान अचानक करेंट लगने से दोनों महिलाओं बिजली के तार से चिपक गई महीं चीख पकार सुनकर महले वासियों ने किसी तरह उने लकड़ी के डंडे और प्लास्टिक के टेबल से लग किया और एम्बुलेंस वाहन से दोनों महिलाओं को उपचार के लिए जिला अस्पताल भिचवाया गया बतादे कि जिला अस्पताल पहुशने से पहले ही डंगरी बाई की मौत हो गई महीं दोसी महिला सुमन डंगरे गंभी रूप से घायल बताई गई है जिसका गरियाबंद जिला अस्पताल में इलाज जारी है गरियाबंद से समवादाता भोलेश मिश्रा की रिपोर्ट मेडिकेट थी यहां और एक जो जिनको लगा है उसको मेडिकेट कर रहे हैं अप्तीम के लिए जो भी प्रोसीजर है वो इस्टार्ट कर रहे है